बिजली वितरण सुविधा या श्राप। जो ही बरसात का मौसम आता है, पालघर जिले के लोगों में भय का माहौल सा हो जाता है। खास तौर पर VASAI-VIRAR क्षेत्र और पालघर के लोगों के लिए ये चिंता का विषय है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन क्षेत्रों में बिजली के झटके लगने से दुर्भाग्यपूर्ण हादसे हो रहे हैं। बीते वर्ष ऐसे ही बारिश के मौसम में एक स्कूली छात्रा तनिष्का लक्ष्मण कामले को उसके घर के पास ट्यूशन जाते समय रास्ते पर जमे हुए पानी में बिजली के करंट लगने से दुखद मृत्यु हो गई थी। तो केबल जमीन के इतना ऊपर था कि वो करंट फैल गया।
सर केबल पूरा बाहर ही था वो पूरा बाहर था पूरा दिख रहा था वो।
पूरी तरह से दिख रहा था वो।
इस पर हमने जानकारी दी थी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।
वो करंट इतना फेंक रहा था कि वो बचाने वाला अभी भाग रहा था आगे वहाँ से। उसके स्कूल के ट्यूशन के कोई दो लड़के आए तो वो भी नज़दीक जाने की कोशिश किया तो उन लोग को दूर के ही करंट से भाग गए वो लोग। एक जन गिर गया उधर ही। ये दुकान वाले सामने है, वो दुकान वालों को भी जोर से करंट लगा, इसलिए वो लोग भी अपने अपने कट्टे पे चढ़ के खाली देख रहे थे और फ़ोन लगा रहे थे एम वाले को।
वहीं कुछ दिनों पहले पालघर के माहिम क्षेत्र में एक तीसरी कक्षा की बच्ची प्रीशा मेहर को बिजली का झटका तब लगा जब वो ट्यूशन जा रही थी। बताया जा रहा है कि प्रीशा अस्पताल में है और इलाज चल रहा है। इस कड़ी में और दुखद खबर नालासोपारा के गौराईपाड़ा से मिली है, जहां गृह प्रवेश के अवसर पर सोनी नारायण गुप्ता नामक 35 वर्षीय महिला को बिजली के करंट लगने से मौत हो गई। जहां उस घर में खुशी का माहौल था, अब वहां मातम छा गया है। करंट कैसे लगा यह अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। साथ ही नालासोपारा के 33 वर्षीय आशीष शर्मा को बिजली के करंट लगने से उनकी दुखद मृत्यु हो गई। बताया जा रहा है कि महावितरण के लाल बॉक्स खुला रहने की वजह से यह हादसा हुआ, जिसके कारण एक हंसते खेलते परिवार से एक व्यक्ति हमेशा के लिए जुदा हो गया। क्या बरसात के मौसम में इसी तरह लोग अपनी जान गंवाते रहेंगे? एक तरफ VASAI-VIRAR महानगर पालिका के बनाए रास्तों पर पानी भरा रहता है, जो कि लोगों के घरों में भी घुस जाता है। वहीं महावितरण की लापरवाही ऐसी है कि लोगों की जान पर बनाती है और मासूम लोग इसके शिकार हो जाते हैं। क्या लोगों की जान इतनी सस्ती हो चुकी है कि लापरवाही बरतकर उसे लिया जाए? जरा सोचिए, उन परिवारों पर क्या बीत रही होगी जिनके लोगों की बिना किसी कसूर के प्रशासन की लापरवाही से जान चली गई। कब तक चलेगा ये मौत का खेल? सभी लोगों से अपील है कि अपने क्षेत्रों में अगर कहीं खुला बिजली का बॉक्स दिखे या खुली बिजली की तार दिखे तो तुरंत उसकी जानकारी संबंधित विभाग को दें। हो सके तो तस्वीर खींचकर संबंधित विभाग को भेजें। सतर्क रहे, सुरक्षित रहे।